दोस्तों, कक्षा 10 का प्रश्नावली 8.1 चैप्टर त्रिकोणमिति का परिचय को अच्छे से समझेंगे तो आप इस video को पूरा देखिए। देखिए, इस प्रश्नावली को हल करने से पहले हम थोड़ा सा बेसिक समझेंगे। आपका जो त्रिकोणमिति होता है वो क्या काम करता है? वो आपका समकोण त्रिभुज के कोण और उसकी भुजाओं के बीच का रिलेशन बताता है। तो यहाँ पर समकोण त्रिभुज में देखिए, पहले समझते हैं कि किसको क्या कहते हैं। ये मैंने यहाँ पे आपका एक समकोण त्रिभुज बनाया है। तो यहाँ पर ये जो आपका कोण होता है, जो आपको देखिए ऐसा दिख रहा है, एकदम ऐसा, ये आपका कितना डिग्री है दोस्तों? 90 डिग्री होता है। ओके, और 90 डिग्री को हम क्या कहते हैं? समकोण कहते हैं, यानी राइट एंगल कहते हैं। इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं? राइट एंगल ट्रायंगल, ट्रायंगल यानी समकोण त्रिभुज। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर ये जो 90 डिग्री के सामने की भुजा दिख रही है ना आपको, कौन सी दिखी आपको? आप बताइए खुद, ए सी दिखी। इसको कहते हैं हाइपोटेनियस यानी कर्ण। ओके, कोई देखिए मीनिंग आपको समझ नहीं आ रहा है तो उसको ऐसे कॉन्सेप्ट से समझे, फिर अपनी लैंग्वेज में समझ ले उसे। उसके बाद देखो यहाँ पे ये मैंने एंगल लिया है, कौन सा? सी, कितना लिया? थीटा। इसके सामने की भुजा को हम क्या कहेंगे? इसको कहेंगे दोस्तों हम लंब या अपोजिट कहते हैं इसको, ठीक है, या इसको कभी-कभी हाइट भी कहते हैं। देखिए यहाँ पर ये तो लंब हो गया, अब बचा कौन? आपका भी सी भुजा बच गया, तो इसको हम क्या कहेंगे? आधार कहेंगे, एडजासेंट यानी बेस। ठीक है, अब देखो यहाँ पे करना क्या है, बिल्कुल सिंपल है, इनके बीच रिलेशन की बात करनी है। तो इनके बीच आपका जो सीधा डायरेक्ट रिलेशन देता है वो आपका पाइथागोरस प्रमेय देता है। वो तो केवल इन तीनों में रिलेशन देगा, वो पाइथागोरस प्रमेय इन तीनों में क्या रिलेशन देगा? वो कहेगा आपको पाइथागोरस प्रमेय कि कर्ण का स्क्वायर बराबर आपका आधार स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर होता है। ये तो आपका कौन कह देता है? पाइथागोरस प्रमेय। लेकिन एंगल और इनके बीच रिलेशन को कौन देगा? इसको देगा आपका त्रिकोणमिति। इसको कौन देगा? आपका त्रिकोणमिति। तो देखिए त्रिकोणमिति में रिलेशन को देने के लिए हम किसको काम में लेते हैं दोस्तों? त्रिकोणमितीय अनुपात को काम में लेते हैं। आपके पास कितने त्रिकोणमितीय अनुपात है दोस्तों? छह त्रिकोणमितीय अनुपात है। उनमें से तीन राजा है और बाकी तीन उनके अपोजिट है। तो राजा को बात कर लेते हैं, पहले राजा को समझते हैं। देखिए इसको हम ऐसे तरीके से समझेंगे जिससे कि आपको याद रहे। साइन थीटा, कोस थीटा और टेन थीटा, ये आपके राजा साहब है। अब इन राजा साहब के अपोजिट होंगे कोई, तो यहाँ पे साइन का जो अपोजिट है वो है आपका कोसेक थीटा और कोस थीटा का अपोजिट है आपका सेक थीटा और टेन थीटा का अपोजिट है आपका कोट थीटा। अब इनको याद ऐसे रखेंगे हम, इनका जो फॉर्मूला है उसको याद करने का मैं ट्रिक बता रहा हूँ आपको, लाल बट्टे कक्का से याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे आपका लाल यानी एल, एल का मतलब क्या है, ये आपका एल का मतलब है जो थीटा के सामने की भुजा यानी लंब। ए का मतलब जो आपका आधार है ये है, और के का मतलब ये आपकी कर्ण। अब देखो यहाँ पे इनको जैसे लिखा ना वैसे आप समझो। पहले राजा साहब को देखो, ठीक है, नीचे को एक बार भूल जाओ। साइन कौन सी पोजीशन पे आया आपका, देखो पहली पोजीशन पे, तो साइन का आपका यहाँ पर फॉर्मूला बनेगा दोस्तों लंब बट्टे कर्ण। कोस देखो दूसरी पोजीशन पे आया है तो इसका फॉर्मूला बनेगा आपका आधार बट्टे कर्ण, ठीक है। टेन देखिए थर्ड पोजीशन पर आया है, तो यहाँ पर देखिए थर्ड पोजीशन पर कौन है, एल बट्टे ए, एल बट्टे ए। ओके समझ गया। फर्स्ट पोजीशन के लिए देखिए क्या लिखा हमने यहाँ पे, एल बट्टे के लिखा, उसके बाद बीच के लिए ए बट्टे के लिखा, लास्ट के लिए एल बट्टे ए यानी लंब बट्टे आधार, ठीक है। अब चलिए अपने question पर आते हैं। उसके बाद देखिए ये आपका नॉलेज तो काम आएगा ही। हाँ इसी के साथ ये भी बता देता हूँ, जैसे कोसेक की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, कोसेक आपका इसका उल्टा हो जाएगा, यानी आपका के ऊपर आ जाएगा और एल नीचे आ जाएगा, यानी ये इसका अपोजिट है और ये इसका अपोजिट है और ये इसका अपोजिट है। तो इस हिसाब से लिखकर याद करें आप। देखिए पहला question पढ़ लीजिए, त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, ए बी चौबीस है, बी सी सात है और इनको आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए इसको मैंने ड्रॉ किया है। इसमें देखिए question की जो लैंग्वेज दे रखी है उसको समझते हैं हम। इसने क्या कहा है, question है आपका ए बी कितना दिया है इसने, चौबीस दिया है। ओके अगेन मैं पढ़ता हूँ, देखिए त्रिभुज ए बी सी में बी समकोण है, तो देखिए बी को यहाँ पे क्या लिया मैंने, 90 डिग्री लिया है। उसके बाद इसने क्या कहा है, ए बी कितना चौबीस है। उसके बाद कहा है बी सी कितना सात। ओके अब देखिए आपको दिमाग लड़ाना है कि आपको यदि त्रिकोणमितीय अनुपात का मान चाहिए तो पहले मैं इसने क्या पूछा है आपको, साइन ए और कोस ए पूछा है। यदि त्रिकोणमितीय अनुपात का मान चाहिए तो आपके पास किसका मान होना ज़रूरी है, आपके 90 डिग्री के सामने की भुजा का मान होना ज़रूरी है। यानी आपको पहले तो क्या ज्ञात करना पड़ेगा, यह ज्ञात करना पड़ेगा। या आप इसको ऐसे समझिए कि त्रिभुज की तीनों भुजाओं की लंबाई आपके पास होनी चाहिए। तो पहला आप यदि ये काम कर देंगे तो भी मतलब आपका काफ़ी हद तक ऐसा मान लो कि question सोल्व हो गया, यानी आपने 50% अपना काम पूरा कर दिया। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, पहले भिड़ते ही यहाँ लिखना होता है आपका हल में पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है दोस्तों, यहाँ लिखेंगे आपका कर्ण का स्क्वायर या देखिए यहाँ पे इसकी लैंग्वेज में लिख देते हैं, कर्ण वगैरह को छोड़ो, आपके 90 डिग्री के सामने की भुजा देखिए ये आपका क्या होती है, कर्ण। तो आपका कर्ण का स्क्वायर यानी एसी का स्क्वायर बराबर क्या होता है दोस्तों, आपका जो बची दो भुजाएं उनका स्क्वायर यानी बीसी का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर। ओके, समझ आ गया। अब देखो यहाँ पे आपके पास वैल्यू किसकी दे रखी है, बीसी की वैल्यू दे रखी है कितना, सात सेमी। तो सात का स्क्वायर कितना हो जाएगा दोस्तों, उनचास हो जाएगा। इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है ए बी की, चौबीस, चौबीस का स्क्वायर कितना हो गया आपका, पाँच सौ छिहत्तर हो गया। आपको क्या चाहिए दोस्तों यहाँ पर, ए सी चाहिए। तो ए सी का जब स्क्वायर हटाएंगे तो दूसरी ओर आपका अंडरूट आ जाएगा, ये आप जानते हैं। देखिए इनको हम जब ऐड करेंगे तो आपका ये कितना पाँच आ गया, एक केरे चला गया, आठ चार बारह, एक केरे चला गया, कितना छः सौ पच्चीस आ गया। अब छः सौ पच्चीस का वर्गमूल निकालना भी मैं बताऊंगा। देखिए आपको बिल्कुल सिंपल है, आप छः सौ पच्चीस के प्राइम फैक्टर से निकाल सकते हैं और अपना लॉन्ग डिवीजन मेथड से निकाल सकते हैं। तो देखिए मैं लॉन्ग डिवीजन मेथड से आपको बताता हूँ। स्क्वायर रूट के खूब सारे video आ चुके हैं, उनको देखिए चैनल पर जाकर देखिए। यहाँ पे सिक्स के हम लेंगे, बाहर से अंदर की ओर बढ़ते हुए दो दो का जोड़ा बनाते फिर सिक्स को लेते हैं, यानी जो अंदर बच गया उसको लेते हैं। जो हम ऐसी संख्या का खुद के साथ गुणा करते हैं जिसका गुणा करने पर आपका छः आना चाहिए, छः से थोड़ा कम आना चाहिए। तो देखिए दो गुणा दो चार आ रहा है जो कि छः से कम है, तो तीन गुणा तीन मैं चेक किया तो नौ आ रहा है जो कि छः से बड़ा। तो यहाँ पे मैंने किसको ले लिया, दो को ले लिया, क्योंकि बड़ा नहीं लेना मुझे, क्या लेना, इससे जस्ट छोटा लेना है। तो जस्ट छोटे की इस प्रकार से जांच करेंगे आप। और देखिए यहाँ पर आपका इसको एक बार ऊपर लिखना है, इसका जो गुणा है इसको यहाँ लिखना है, माइनस करना है। तो छः माइनस चार कितना, दो आ गया, ये जोड़ा है यहाँ ले आएंगे और इनको जोड़ना है, ये चार हो गया। इसके पीछे ऐसी कौन सी संख्या लें उसका गुणा करें कि आपका ये आ जाए। देखिए मैंने पाँच लिया, पाँच का गुणा किया तो आपका ये आ गया, माइनस किया जीरो जीरो आ गया, यानी आपका स्क्वायर रूट का वैल्यू कितना निकला दोस्तों इसका पच्चीस निकला। और इसका स्क्वायर रूट का वैल्यू का मतलब क्या है, यहाँ पर आपका एस सी का वैल्यू पच्चीस निकला है। इतना समझ आ गया तो इस वैल्यू को यहाँ पर लिख दो। एस सी का वैल्यू हमारे पास आ चुका है, ए सी बराबर कितना आपका यहाँ पर पच्चीस। और ये किस में है देखिए, ये सेमी में है, ये सेमी में है, तो ये भी किस में आएगा आपका सेमी में ही आएगा। ठीक है, यहाँ तक बात समझ आ गई है। अब देखिए हम अपने question पर आते हैं। तो अब उसके बाद हम लिखते हैं अब, अब आपको क्या चाहिए यहाँ पर, साइन ए चाहिए। तो साइन ए आप क्या लिखेंगे, चूंकि आपने किसको याद करेंगे, लाल बट्टे कक्का को याद करेंगे। लाल बट्टे कक्का क्या कहता है, लाल बट्टे कक्का ये कहता है भाई तू लंब और कर्ण का अनुपात ले ले। ठीक है, तो यहाँ पर लंब का अनुपात देखिए, लंब देखिए, लंब कौन सी होती है, यहाँ पे एंगल कौन सा लिया पहले ये समझो। ये ए एंगल की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, ए एंगल की बात कर रहा है। लंब कौन सी होती है, मैंने आपको क्या बताया, एंगल के सामने की भुजा, यहाँ पे कौन है, बी सी है, तो देखो ये सर बी सी। उसके बाद कर्ण, कर्ण कौन सी होती है, नब्बे डिग्री के सामने की भुजा, यानी आपका ए सी। ठीक है, अब देखो यहाँ पर बी सी का वैल्यू आपको कितना दे रखा है, सात सेमी दे रखा है। ए सी का वैल्यू कितना, पच्चीस दे रखा है। और यहाँ पे साइड में लिख देंगे चूँकि बी सी बराबर आपका सात सेमी और ए सी बराबर आपका पच्चीस सेमी। देखिए हर एक स्टेप के आपको नंबर मिलते हैं बोर्ड में, तो उसको ध्यान रखिए। उसके बाद इसने पहले ही question में आपको क्या पूछा है, तथा इसने आपको कोस ए का भी मान पूछा है। तो आप देखिए क्या कहेंगे सर, कोस ए बराबर चूंकि क्या होता है, आधार बट्टे कर्ण। आधार मैंने आपको क्या बताया, जो बच की भुजा वो आधार है। अब बची कौन, देखो ये तो आगे किसमें, लंब में, ये आगे कर्ण में बची कौन आपकी ए बी बची हुई है। तो ए बी बट्टे क्या है, के, के मतलब कर्ण, कर्ण कौन है यहाँ पे देखो नब्बे डिग्री के सामने की भुजा कौन है, ए सी। ऐसे अपने पेन को रखिए, पेन आपका जहाँ टच हो रहा है वो आपका भुजा, ठीक है। यहाँ एंगल के सामने पेन रखिए ऐसे, कौन सा भुजा को टच हुआ इसको, मतलब ये आपका क्या है, लंब, ऐसे समझिए। ए सी देखिए यहाँ पर आपका ए बी का वैल्यू कितना है, इसने दे रखा question में चौबीस दे रखा है, और इसका ए सी का वैल्यू कितना है, पच्चीस है। तो ये आ गए दोस्तों आपके यहाँ पर इसके वैल्यूज आ गए, ठीक है, आसान लगा। अब देखिए इसका जो सेकंड पार्ट है इसकी भी बात करेंगे। सेकंड पार्ट के लिए हमें एंगल दिया है, साइन सी एंगल दिया है, साइन सी और कोस सी का वैल्यू ज्ञात करना है। तो अब देखो आपका एंगल बदल गया है, एंगल कौन सा बदल गया है आपके बार, एंगल आपका दोस्तों यहाँ पे सी एंगल हो गया है। तो एंगल बदलते आपका कौन बदल जाएगा, लंब बदल जाएगा। ध्यान रखिए कर्ण तो फिक्स रहेगा क्योंकि नब्बे डिग्री थोड़ी बदलेगा, नब्बे डिग्री तो अपना नब्बे डिग्री ही रहेगा। लेकिन इनमें आपके एंगल लेने के दो ऑप्शन है, देखिए या तो ए ले सकते हैं जैसे यहाँ पे ए लिया, दूसरा कौन सा ऑप्शन है सी ले सकते हैं। अब की बार इसने आपको सी के लिए दे दिया तो अपना पेन रखिए, मैंने ऐसे पेन रखा, पेन कहाँ पे टच हो रहा है, यहाँ पे टच हो रहा है, तो ये आपका क्या है, लंब है, ठीक है। और ये तो आपका क्या है, देखिए नब्बे के सामने ये तो फिक्स है, कर्ण ही रहेगा। अब की बार आधार कौन बन गया, ये आपका आधार बन गया, ठीक है। अब मेरे को बात किसका करना है, यहाँ पे साइन सी का बात करना है, ठीक है। तो अब देखिए चूंकि साइन सी बराबर आपका क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे फिर आपने उसको याद करेंगे, लंब बटे कर्ण। लंब कौन सा है, यहाँ पे ए बी, ऐसे समझिए अपोजिट, अपोजिट कौन सा है, ए बी। उसके बाद देखिए आपका हाइपोटेनियस कौन है, ए सी। ए बी का वैल्यू कितना आपका चौबीस है और ए सी का वैल्यू कितना पच्चीस है। यहाँ पे स्पष्ट कर देंगे चूंकि ए बी बराबर आपका चौबीस सेमी। ओके, साथ में सेमी ज़रूर लिखें, जिस, जिसमें दे रखा हो उसको, उसको ज़रूर लिखें। सेमी में सेमी, मीटर है तो मीटर में। तथा किसकी बात की है दोस्तों, कोस सी की बात की है। तो देखिए कोस को ध्यान से समझिए, कौन है, आधार बट्टे कर्ण। तो आधार कौन सा है आपका, यहाँ पर बी सी आधार है। ओके, इसके अनुसार ही सोचना है, जिस समय जो एंगल है ना उसके अनुसार ही सोचना। आस-, आधार कौन है, बी सी, और नीचे कौन है, के, यानी कर्ण कौन है आपका, ए सी। बी सी का मान कितना दे रखा है दोस्तों, सात दे रखा है, और ए सी का मान कितना दे रखा है, पच्चीस दे रखा है। तो बी सी बराबर कितना, सात सेमी, और ए सी बराबर कितना आपका, पच्चीस सेमी। ठीक है, यहाँ पे साइड में लिख देना है चूंकि चूंकि। ओके, तो ये हो गया आपका फर्स्ट question सोल्व। अब बात करते हैं सेकंड की। इसका।